हाई रोस्तों आइम यूसूफ यूर वाचिंग एनिमल लवर वाई के आप सबकाव हो दोस्वागत है हमारी चैनल पर जैसे कि आपने हमारे सारे अगर आप हमारी चैनल पर नए हो तो सबसे पहले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और फिर उसके बार आपको हमारी सारी वीडियो जो है उसके नोटिफिकेशन यानि के सुचना जो होगी वो आपको सबसे पहले दिखाई देगी तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं हमारी सब्सक्राइबर के द्वारा पूछे गए कुछ सवालों के जवाब तो जैसे उनका नाम है प्रभीन कुमार, महुम्मद रियाज और रिजवान सर इन सब के मुझे वाटसाप आये थे और कुछ लोगों के कॉल भी आये थे तो उनका सवाल था कि निव गूर फार्म खुलने के बाद उन्हें सबसे पहले कौन सी ब्रीड रखना चाहिए यानि कौन सी बकरियों की ब्रीड उन्हें उनके फार्म पे रखनी चाहिए जो लाप डायक होगी जिसमें उनका फायदा हो मुनाफ़ा हो अच्छे से और जिसमें कोई इतना रिस्क ना हो तो उसी के बारे में मैं आपको बताने वाला हो इस वीडियो में तो जैसी अपने पिक्स देखे होंगे फोटो देखे होंगे तो उस नसल का नाम है सीरो ही नसल तो दोस्तो सीरोई नसल आपके लिए मेरे हिसाब से निव गोड़ फार्म खुलने के लिए सबसे पहला option मैं आपको बताना चाहूंगा सीरोई होगा भारत के किसी भी इलाके में और अगर मैं महाराष्ट की सिब बात करूँ तो उसमानाबादी भी आपको एक अच्छा option रह सकता है तो सीरोई मैंने ये option to दिया है आपको तो जितने भी मैंने गोड़ फार्म जितना सच किया है और कितने विजेट किये है उसके इसाब से में को सिरोई जो नसल है इसमें कम रिस्क लगता है इसमें अगर आपको नुकसान भी हो तो इतना कुछ आपका नुकसान नहीं हो सकता और इसमें मुनाफा तो है तो सिरोही के कुछ खास बात मैं आपको बतना चाहूँगा कि मैं क्यों इसे आपके सवाल के लिए यह जवाब दिया है यह option क्यों दिया है सिरोही का तो सिरोही जो नसल है एक राजस्तानी नसल है और सिरोही एक राजस्तान के सिरोही जिले में ज़्यादा तर पाई जाती है और यह इसकी एक खास बात है किसी भी क्लाइमेट में रह सकती है वो भी किसी भी तरह की बिमारियों से दोर भी रह सकती है और अगर आप भारत के किसी भी इलाके में इसका बक्री पालंग करना चाहते हो तो सिरोई जैसी नसल को आपको सिर्फ राजस्तान से लेके जाओगे और अपने क्लाइमेट में सेट करने के लिए बहुती आसानी हो जाती है इसके लिए सिर्फ आपको टाइम पर वेक्सिनेशन करना होगा और डिवार्मिंग आपको जरूर करना पड़ेगा तो यह एक खासियत है सिरोई नसल की उपर से सिरोई के कीमत सिरोई जो नसल है या अन्य नसल की तुलना में इनकी प्राइब ज 영상 होती है यानि के अन्य कोटा सोजट जैसे नसलों से इनकी किमत यह वह कम होती है तो अगर आप नया गोट फार्म खुलना चाहते हो तो आप अगर आपके पास पैसे कुछ मीडियम रेंज में होंगे तो सीरोई जैसी नसल आपके लिए बहुत ही अच्छी हो सकती है जो के प्राइज में रिजनेबल है और अगर आप राजस्तान में जाके खुद लेते हो तो आपको बहुत ही अच्छी प्राइज में निव गोट फार्म खुलने के लिए आपको अच्छे से अच्छी बकरिया और बकरे भी मेल सकते सीरोई नसल की तीसरी बात में बताना चाहूंगा कि यह आपके लिए अगर आप गोट फार्म पे रखते हो तो यह आपके दो मकसद के लिए कामों में आ सकती है एक तो आप इसको ब्रेडिंग के हवाले इसे सेल कर सकते हो दूसरा कारण इसका मटन मार्केट के लिए भी आप जिरूस कर सकते हो कि इतना इसका रेट होता नहीं है आपको सकते में मिल सकते हैं तो आप इसे मटन मार्केट में भी लगा सकते हो उपर से आप साल में एक बार जो मार्केट होता है बकराइट का मार्केट इसमें भी आप अच्छे से अच्छा दाम ले सकते हो यह काफी अच्छी नसल होती है वेट गेनिंग के मामले में और इसका जो मतन जो होता है वो काफी अच्छे किलोग्राम में निकलता है यानि कि heavy weight breed होती है शिरोई तो जैसे कि मैंने आपको कहा कि तीन मकसक लिए आप इसे इसका business कर सकते हो एक तो breeding के लिए एक मटन मार्केट के लिए और बकराइन मार्केट के लिए तो दोस्तों किसी भी तरह से आप देखते हो तो शिरोई एक अच्छा option है आपके लिए अगर आप नियो गोड़ फार्म खुलना चाहते हों और अगर इस मक्रियों का पालन आप किसी भी इलाके में जाए चाहे वहाँ पर गर्मी हो या बारिश हो या फिर कितनी भी थंडी हो इन में जो है रोग प्रतिकार शम्ता बहुत ही अच्छी मानी जाती है जैसे कि मैंने सर्च कि और गोड़ फार्म पर विजिट करके भी मैंने देखा है इसके रिजल्ट काकी अच्छे इसमें खाली एक ही खाली गलत बात बुरी बात इतनी है कि इसमें दूद देनी की शम्ता थोड़ी कम होती है बाकी सब कारणों में ये बहुत ही अच्छी नसल मानी जाती है तो दोस अच्छी में अच्छा गोड़ फार्म खोलना चाहते हो तो आप राजस्तान जाकी अच्छी से अच्छी नसल की बक्रिय और बक्रिया जो है वह आप अच्छी से रेट में ओभी कम से कम रेट में आप ले सकते हो और अगर आप पॉंटरी में ज्यादा लेते हो तो आपको और भी सस्ता मिल सकता है तो यह थी मेरा उप्शन आपके लिए नया गोड़ फार्म अगर खोलना चाहते हो तो आप सीरोई नसल को जरूर सोची तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में और गोड़ फार्म प्रमोशन के लिए आप हमारे नंबर पर भी कॉंटेक कर सकते हो जो क कि मेरा नंबर है डबल सेवन वन फाइन नाइन वन जिरो टू डबल सेवन तो दुआ में याद रखे और लाइक शेर सब्सक्रेब जरू करें